Adarsh Society मामले में भारत सरकार व रिजर्व बैंक से को नोटिस तलब। Hello friend, welcome back to my channel. सभी आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी पीड़ित निवेशक साथियों का एक बार फिर से हमारे हिस्ट्री न्यूज़ चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हम सभी आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी से जुड़ी जो भी अपडेट हमारे पास आती है वो आपके पास तुरंत लेकर आते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के मामले में इक्कीस हज़ार करोड़ निवेशकों का, सॉरी, इक्कीस लाख पीड़ित निवेशकों का पैसा अटका हुआ है, जो चौदह हज़ार सौ करोड़ रुपए से भी ज़्यादा की देनदारी यहाँ पर निवेशकों की करनी है। तो ऐसे में आदर्श सोसाइटी मामले में भारत सरकार व रिजर्व बैंक से को नोटिस तलब। तो ये बड़ी खबर जोधपुर की है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश मनोज कुमार गर्ग ने आदर्श सोसाइटी मामले में कुछ और मुकदमों में सुनवाई करते हुए मंजू व्यास व अन्य के मामलों की सुनवाई करते हुए भारत सरकार, भारतीय रिजर्व बैंक व अन्य को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया। संस्था संस्थागत प्रार्थना पत्र पर भी नोटिस जारी कर छह सप्ताह में जवाब मांगा। पूर्व में भी न्यायालय द्वारा कई मुकदमों में नोटिस जारी कर आरबीआई से जवाब तलब किया जा चुका है। अधिवक्ता अनिल व्यास ने बताया कि जिस प्रकार न्यायालय के न्यायाधीश आदर्श सोसाइटी के मामले को लेकर नोटिस तलब कर रहे हैं, कहीं ना कहीं पीड़ित लोगों के लिए अच्छी खबर है। उम्मीद है पीड़ितों के रुपए जल्द से जल्द मिलने की संभावना लग रही है। भारत सरकार व भारतीय रिजर्व बैंक व अन्य को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया जा रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पर निवेशकों के पैसे मिलने की उम्मीद प्रबल हो जाती है और संभावना जताई जा रही है कि जल्द से जल्द निवेशकों को पैसे देने की कोई नई प्रोसीजर चलाया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी अधिवक्ता अनिल व्यास से जुड़ी एक ऐसी खबर जो हम आपके लिए लेकर आए। तो दोस्तों, खबर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हमारे द्वारा बनाई गई हर एक आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी से जुड़ी लेटेस्ट न्यूज़ पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो दोस्तों, मिलता है फिर किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए यूएस खान को दे ज़्यादा।